मारुति लेके आने वाली है अपनी तरफ से एक न्यू MPV गाड़ी। करेंटली इंडियन मार्केट में आपको मारुति की तरफ से तीन गाड़ियां देखने मिलती हैं, मारुति सुजुकी आर्टिगा, XL6 और मारुति सुजुकी हाई क्रॉस, जिसका नाम इन्विक्टो रखा गया है। इन तीनों में से लेकिन सिर्फ एक गाड़ी हाइब्रिड है, लेकिन वो बहुत महंगी है, इसलिए मारुति लेके आने वाली है अपनी एक अफोर्डेबल सेगमेंट में 7-Seater हाइब्रिड गाड़ी, जिसका नाम रहने वाला है मारुति सुजुकी XL7। ये एक 7-Seater गाड़ी होने वाली है और ऑलरेडी साउथ अफ्रीकन, इंडोनेशियन और यूरोपियन मार्केट में सोल्ड होती है। इस गाड़ी की प्राइसिंग की बात करी जाए तो ये गाड़ी इंडियन मार्केट में स्टार्ट होगी तकरीबन 11 लाख रुपए से और 15 लाख रुपए तक इसका टॉप एंड मॉडल जाएगा। और इस गाड़ी के लॉन्च डेट की बात करूं तो ये गाड़ी आपको नवंबर टू दिसंबर 2024 तक इंडियन मार्केट के लिए नजर आएगी। बात करें इस गाड़ी के प्लेटफॉर्म के बारे में तो ये गाड़ी सेम प्लेटफॉर्म पे आने वाली है जिसपे आपकी XL6 आती है, जिसका नाम है हार्ट एक प्लेटफॉर्म, लेकिन ये 7-Seater रहेगी। बात करते हैं पहले गाड़ी में आने वाले लुक के बारे में। गाड़ी का लुक काफी ज्यादा सिमिलर नजर आएगा आपको XL6 से ही। गाड़ी के फ्रंट में आपको न्यू स्टाइल की क्रोम ग्रिल देखने मिल जाएगी। D R L lamps है उसमें daytime running lights थोड़ी सी और ज्यादा लंबी कर दी जाएंगी। वहीं नीचे का bumper जो है वो बिल्कुल सिमिलर रहेगा आपकी XL6 की तरह। गाड़ी के साइड प्रोफाइलिंग में अगर अपन चलेंगे तो अपन को देखने मिलेगी प्लास्टिक क्लैडिंग, और प्लास्टिक क्लैडिंग के साथ देखने मिल जाएंगे न्यू 16 इंच के diamond cutted alloy wheels. That's right guys, जहां पुराने वाली में आपको 15 इंच देखने मिलता था, इसमें 16 इंच के टायर देखने मिलेंगे। गाड़ी के बैक साइड की बात करी जाए तो एक सस्ती होंडा CR-V जैसे गाड़ी का लुक दिया गया है। ऊपर की तरफ शार्क फिन एंटीना और नीचे की तरफ आपको बफ्ड अप bumper सिल्वर एक्सेंट के साथ देखने मिल जाएंगे। सो ऑल ओवर इस गाड़ी की प्रोफाइल देखी जाए तो काफी ज्यादा शानदार आ रही है और सिमिलर लुक में ये गाड़ी इंडियन मार्केट में उतरेगी, बस कुछ न्यू कलर फॉर्मेट्स रहने वाले हैं। अब बात करते हैं इस गाड़ी में आने वाले इंटीरियर की। गाड़ी के इंटीरियर में काफी मेजर चेंजेस आने वाले हैं compare to XL6। One of the major चीज आपको देखने मिलेगी एक फ्लैट इंफोटेनमेंट सिस्टम। सिमिलरली आपको देखने मिल रहा है न्यू मारुति सुजुकी स्विफ्ट में वैसे ही टाइप का एक 9 इंच का touch infotainment system with Apple CarPlay and Android Auto देखने मिल जाएगा। फुल्ली डिजिटल सेंटर कंसोल देखने मिल जाएगा जिसमें आपको काफी सारी चीजें टच स्क्रीन के साथ देखने मिलेंगी। एक 3 spoke steering wheel with steering mounted control के साथ सेमी डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की पैकिंग देखने मिल जाएगी, जिसके कारण से ये गाड़ी थोड़ी सी और भी ज्यादा शानदार हो जाती है। इसके अंदर आपको डोर जब ओपन होंगे वो ऑप्शन देखने मिल जाएगा, मोशन देखने मिल जाएगा, टॉर्क और पावर भी देखने मिल जाएगा और एक ऑल ओवर काफी सारी नई चीजें देखने मिल रही है। गाड़ी में नॉर्मल चीजें जैसे कि पुश बटन स्टार्ट देखने मिल जाएगा, वेंटिलेटेड सीट्स का ऑप्शन देखने मिलेंगे और इलेक्ट्रॉनिक सनरूफ देखने मिलेगा। एक मेजर चीज आपको ये देखने मिल जाएगी कि जो इस गाड़ी के एसी वेंट रहेंगे ना, वो पुरानी आर्टिगा की तरह ऊपर की तरफ देखने मिलेंगे, ताकि इस गाड़ी में अच्छी खासी एयरी फील भी रहे और गाड़ी के अंदर आपको कोई भी सफोकेशन ना करी जाए। इस गाड़ी के 7-Seater वेरिएंट भी एक अफोर्डेबल सेगमेंट में है और अच्छे खासा हेडरूम भी ला के देता है। चलें इस गाड़ी की इंजन प्रोफाइल की तरफ, तो गाड़ी के इंजन प्रोफाइल में आपको एक सिंगल ऑप्शन देखने मिल रहा है, वो है आपका BS6 model का 1.4 litre 4 cylinder K series smart hybrid petrol engine, जो कि आपको 101 bhp के साथ 136 Nm का टॉर्क बना के दे रहा है। इसकी पेयरिंग में आपको एक 6 स्पीड मैनुअल गियर बॉक्स और एक 6 स्पीड ऑटोमेटिक गियर बॉक्स देखने मिलेगा।
हो सकता है आपको न्यू जो अभी रिसेंटली इंजन आया है 1.3 लीटर का Z12 hybrid engine वो देखने मिल जाए। बाहर की गाड़ियों में तो वो देखने मिल रहा है। अप्रॉक्सीमेटली वो तकरीबन 964 सीसी का इंजन है, जो कि आपको अप्रॉक्सीमेटली 110 bhp की पावर के साथ 140 Nm का टॉर्क बना के दे रहा है और आपको आराम से 26 टू 28 के एमपीएल का एवरेज ला के दे दे रहा है। इस गाड़ी की पेयरिंग में आपको एक 5 स्पीड मैनुअल गियर बॉक्स और एक 6 speed torque converter automatic gear box देखने के लिए मिल जाएगा। सीवीटी गियर बॉक्स अनफॉर्चुनेटली इस गाड़ी के अंदर आपको देखने नहीं मिल पाएगा। अब बात करी जाए इस गाड़ी की सेफ्टी प्रोफाइल के बारे में, तो मैं आपसे पहली बात झूठ नहीं बोलूंगा, मुझे नहीं लगता इस गाड़ी में आपको 5 स्टार की एनकैप रेटिंग देखने मिलेगी। ये वन ऑफ द फर्स्ट चीज़ हो जाएगी। सेकेंड चीज़ रहती है एयरबैग की। 6 airbag on standard model इस गाड़ी में देखने नहीं मिलेंगे। टॉप एंड मॉडल में देखना ही तो बहुत मुश्किल हो जाता है मारुति की तरफ से, तो बेस मॉडल में तो ज़रूर नहीं मिलेंगे। अब इस गाड़ी के अंदर एक और चीज़ जो रहने वाली है वो रहेगा इस गाड़ी का 360 डिग्री कैमरा। 360 डिग्री कैमरा मोस्ट प्रोबेबली इस गाड़ी के टॉप एंड मॉडल्स में आपको नजर आएगा, लेकिन एडास जैसी कोई भी चीज़ इस गाड़ी के अंदर आपको नजर नहीं आएगी। ज़रूर इसके कॉम्पिटिटर्स आजकल देने लगे हैं, बट मारुति सुजुकी अपने रूल्स पर चलती है और उनके रूल्स हैं इंसान को कोई भी सेफ्टी नहीं देनी है। तो टीन का डब्बा आपको अभी भी देखने मिलेगा, कोई मेजर सेफ्टी प्रोफाइल्स देखने नहीं मिल रही है, लेकिन ये ऑल ओवर गाड़ी फिर भी बाकियों से ज़्यादा बिकेगी। रीज़न बिकॉज इस गाड़ी में एक शानदार हाइब्रिड इंजन आ रहा है जो कि पर्सनली मुझे काफ़ी पसंद आया है। नेक्स्ट चीज़ हो जाता है इस गाड़ी में आने वाला शानदार लुक, और मारुति की है तो काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल सेगमेंट में भी रहेगी। हाइब्रिड होने के कारण ये गाड़ी आपको आराम से 24 टू 26 की एमपीएल का एवरेज दे देगी। ये मैंने शुरुआती में नहीं बताया क्योंकि ये अभी कंफर्म नहीं हुआ है।